गुड मॉर्निंग बच्चों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। जैसा कि आप देख रहे हैं, हमारे पास एक पुस्तक है, इसका नाम है विज्ञान भारती भाग दो, यानी यह कक्षा सात की पुस्तक है और यह उत्तर प्रदेश बेसिक एजुकेशन विभाग के द्वारा जारी की गई है। इस पुस्तक में आज हम आपको ऊष्मा एवं ऊष्मीय ऊर्जा वाले पाठ के बारे में बताएँगे और पाठ के अंत में होने वाली एक्सरसाइज अभ्यास कार्य को भी कराएँगे। देख रहे हैं, यह है हमारा पाठ पाँच, इकाई पाँच। पाठ का नाम है ऊष्मा एवं ताप। इस पाठ में हम क्या क्या पढ़ेंगे, देखिए हमें इस पाठ में क्या क्या पढ़ना है। ताप का मापन, इस पाठ में हमें पढ़ना है ताप का मापन, ऊष्मा का मापन एवं निर्भरता, ऊष्मा स्थानांतरण की विधियाँ और अगला है टॉपिक ऊष्मा चालन के आधार पर पदार्थों का वर्गीकरण, यानी ऊष्मा का एक स्थान से दूसरे स्थान पर संचरण भी होता है। अगला है ऊष्मा के सापेक्ष अवस्था परिवर्तन, द्रवणांक एवं क्वथनांक का परिचय, निम्न दैनिक जीवन में ऊष्मा का प्रभाव एवं वस्तुओं पर ऊष्मा के प्रभावों का उपयोग करते हैं। इससे पहले हमने आपको इसमें पढ़ाया था। इस पाठ में हमने क्या क्या पढ़ा, पहले उसके बारे में हम चर्चा करते हैं। देखिए यहाँ पर पाठ के अंत में एक तो शीर्षक होता है, लिखा है हमने सीखा। इस पाठ में हमने क्या क्या सीखा ये आपको हम संक्षिप्त में बताते चलते हैं। पहला हमने सीखा इसमें ताप को हम तापमापी के द्वारा मापते हैं और ताप का मात्रक डिग्री सेल सेल्सियस अथवा सेंटीग्रेड अथवा फ़ारेनहाइट होता है। देखिए सेल्सियस सेंटीग्रेड एक ही नाम होते हैं और फ़ारेनहाइट एक अलग नाम है। ये दो अलग प्रकार के सेल डिग्री सेल्सियस और डिग्री फ़ारेनहाइट, ये दो अलग प्रकार के पैमाने हैं और अलग अलग वैज्ञानिकों के द्वारा इनकी सर्च की गई थी। अब हम देखते हैं अगला है ऊष्मीय ऊर्जा का मात्रक कैलोरी या जूल होता है। देखिए ऊर्जा और कार्य, कार्य का मात्रक एक ही होता है, इसको हम जूल से व्यक्त करते हैं और कार्य का ही परिमात्रक का परिवर्तित रूप कहलाता है कैलोरी। अब हमें इस कैलोरी में क्या करना होता है, एक कैलोरी का मान चार दशमलव एक आठ जूल के बराबर होता है। किसी वस्तु को दी गई ऊष्मा वस्तु के द्रव्यमान तथा तापांतर के अनुक्रमानुपाती होती है। तीसरा पॉइंट है, किसी वस्तु को दी गई ऊष्मा वस्तु के द्रव्यमान तथा तापांतर के अनुक्रमानुपाती होती है। अनुक्रमानुपाती इस तरह से एक चिन्ह लगता है और दूसरा होता है व्युत्क्रमानुपाती, यह भी चिन्ह इसी तरह से लगता है। चूंकि जैसे आपको बताना है ए अनुक्रमानुपाती बी और ए अनुक्रमानुपाती व्युत्क्रमानुपाती, तो व्युत्क्रमानुपाती में एक बटे बी को लिखा जाएगा। यानी कि इसका मतलब क्या होता है, ए अगर दो राशियाँ हैं, एक का मान बढ़ाएंगे दूसरी का भी मान बढ़ेगा, इसको कहते हैं अनुक्रमानुपाती। और यदि एक का मान बढ़ाएं और दूसरी का मान घटता है तो इसको कहते हैं व्युत्क्रमानुपाती। तो यहाँ पर इस तरह के चिन्हों का भी प्रयोग आप बहुत अधिक मात्रा में अगली कक्षाओं में पढ़ेंगे। अब हम आते हैं अगले टॉपिक पर।
ऊष्मा का संचरण तीन विधियों से होता है। वो तीन विधियाँ कौन सी हैं? चालन, संवहन तथा विकिरण, कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन। तो चालन जो ऊष्मा के संचरण की पहली विधि है चालन, वह ठोस वस्तुओं में होती है। दूसरी विधि है संवहन, यह तरल वस्तुओं में होती है। जैसे कि आप जानते हैं पदार्थ की तीन अवस्थाएँ होती हैं, द्रव, ठोस द्रव और गैस। तो इसी प्रकार जिन पदार्थों में ऊष्मा का संचरण आसानी से हो जाता है वो ऊष्मा के सुचालक कहलाते हैं, और जिनमें ऊष्मा का संचरण नहीं होता है वे ऊष्मा के कुचालक कहलाते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा खाना बनाने वाले बर्तनों पर प्लास्टिक की एक परत चढ़ी होती है, तो प्लास्टिक ऊष्मा की कुचालक है, और बर्तन जो हैं बर्तन की धातु के बने होते हैं और धातु ऊष्मा की सुचालक होती है, कुचालक और सुचालक। वह निश्चित ताप जिस पर कोई ठोस गर्म करने पर द्रव में बदलता है उस पदार्थ का द्रव गलनांक कहलाता है, गलनांक या द्रवणांक भी कह सकते हैं। वह निश्चित ताप पर जिस पर कोई द्रव गर्म करने पर उबलता है उस द्रव, उस ताप को उस द्रव का क्वथनांक कहते हैं। ठोस द्रव तथा गैस को गर्म करने पर उसमें प्रसार होता है, यानी कि उनके आयतन में वृद्धि होती है। तो ये था हमारे पाठ के महत्वपूर्ण अंश। तो इस पहले एक छोटा सा वीडियो हमने बनाया था, उसमें आपको डिग्री सेल्सियस और डिग्री फ़ारेनहाइट में हमने आपको संबंध भी बताया था, और ये डिग्री सी और डिग्री एफ क्या होते हैं एक बार देख सकते हैं। जैसे आपको बताया था हमने सी बटे पाँच बराबर एफ माइनस बत्तीस बटे नौ, इस फार्मूले से आप सी और एफ में संबंध भी बता सकते हैं। इससे साथ में हमने एक ही बात और बताई थी, कभी-कभी एक सामान्य ज्ञान में प्रश्न पूछा जाता है कि किस पैमाने पर डिग्री सी और डिग्री एफ यानी सेल्सियस और फ़ारेनहाइट पैमानों के तापमान समान होते हैं, या प्रश्न प्रतियोगी परीक्षाओं में बहुत पूछा जाता है। तो माइनस चालीस डिग्री पर, माइनस चालीस डिग्री पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट पैमानों का मान समान होता है। अब हम आते हैं अभ्यास कार्य की तरफ। देखिए हमारे वहाँ पर एक छोटा सा प्रश्न दिया गया है, इस प्रश्न को हम कैसे हल करेंगे। गैस के सॉरी द्रव के गैस में बदलने की क्रिया, जैसे कि पानी को गर्म करते हैं तो भाप बनती है, तो द्रव पानी द्रव होता है, इसको गर्म करते हैं जो भाप बनती है वो गैस होती है, तो इसको हम कहते हैं वाष्पीकरण, यानी कि द्रव से गैस को बनने की क्रिया को वाष्पीकरण कहा जाता है। अब अगला प्रश्न है, द्रवों में ऊष्मा का संचरण होता है। बताया था हमने ऊष्मा का संचरण तीन प्रकार से होता है, चालन, संवहन, विकिरण। तो ठोस में चालन, द्रवों में संवहन। यहाँ पर द्रव के बारे में पूछा गया है, तो द्रवों में जो ऊष्मा का संचरण होता है वो संवहन के द्वारा होता है। अगला है, जल का क्वथनांक कितना होता है, किस तापमान पर जल खौलने लगता है, तो वो होता है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। फ़ारेनहाइट में यह कितना होता है, दो सौ बारह। ऊष्मीय ऊर्जा का मात्रक क्या होता है, बताया था हमने, ऊष्मीय ऊर्जा का मात्रक जूल और कैलोरी होता है। चूंकि यहाँ पर कैलोरी दिया नहीं गया है तो आपको सिर्फ और सिर्फ जूल ही बताना है। अगला प्रश्न है, ऊष्मा का कुचालक क्या है। देखिए यहाँ पर जो लोहा है यह भी ऊष्मा के सुचालक है। आ जाओ, ऊष्मा का कुचालक, यहाँ पर कांच जो है वह ऊष्मा का कुचालक है। अगला आता है निम्न प्रश्नों में सही और गलत प्रश्नों तथ्यों को बताइए। किसी वस्तु को गर्म करने पर उसका ताप घटता है, यह बिल्कुल ही गलत कथन है। अगला है ठोस वस्तुओं में ऊष्मा का संचारण चालन द्वारा होता है, यह सही है। तो तीसरा है बस द्वारा ली गई ऊष्मा वस्तु के द्रव्यमान पर निर्भर करती है, यह भी सही है। अवस्था परिवर्तन के समय वस्तु का ताप स्थिर रहता है, यह भी सही है। पारा ऊष्मा का कुचालक है, यह तथ्य गलत है। अब आते हैं रिक्त स्थान भरिए। ताप का एसआई मात्रक क्या होता है? देखिए ताप का एसआई मात्रक होता है डिग्री के केल्विन। अगला है गलते हुए बर्फ का ताप कितना होता है? गलते हुए बर्फ का ताप जीरो डिग्री सेल्सियस होता है। किसी ठोस के द्रव में बदलने की क्रिया को क्या कहते हैं? गलनांक या द्रवणांक। अगला है विकिरण के द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण किसमें होता है? विकिरण विधि द्वारा ऊष्मा के स्थानांतरण में माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। यह इस इस प्रकार के ऊष्मा संचरण में जैसे सूर्य से आने वाली ऊष्मा, इसमें हमें माध्यम की कोई आवश्यकता नहीं होती है। बर्तन का हत्था बनाने में धातु का प्रयोग किया जाता है। बर्तन का हत्था बनाने में कुचालक धातु का प्रयोग किया जाता है। जो कुचालक होती हैं ऊष्मा को, इसमें ऊष्मा विभाजित नहीं होती है। अब आते हैं मैचिंग में। किसी वस्तु का ताप मैचिंग करना है। किसी वस्तु का ताप क्या है? किसी वस्तु का ताप ताप मापी से नापते हैं। अगला है ठोस में ऊष्मा स्थानांतरण किसके द्वारा होता है? चालन विधि द्वारा होता है। और स्टील ऊष्मा का सुचालक है। चौथा है ठोस को गर्म करने पर उसके आयतन में प्रसार होता है। ये थी मैचिंग। वीडियो अच्छा लगे लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें।